Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, AYUSH के first round का Result आ चुका है, यानी कि BMS, BHMS, BSMS, BMS का Result आ चुका है और इसमें जो cutoff रही है वो हर साल की तरह ही रही है। इस प्रकार जो cutoff रही है वो MBBS, bds की तरह इसमें ज़्यादा उछाल नहीं आया है, क्योंकि इसमें इस बार first round में सीटें काफ़ी आई थी। तो एक बार हम category wise cutoff देख लेते हैं। तो सबसे पहले बीएमएस की cutoff देखते हैं। तो बीएमएस की जो cutoff रही है वो रही है जनरल कैटेगरी की 78,030 रैंक, जिसके 533 मार्क्स थे, उस कैंडिडेट को कॉलेज मिला है। इसमें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 81,746 रैंक, जिसके 549 मार्क्स थे, उस कैंडिडेट को seat मिली है। ओबीसी कैटेगरी 81,716 all India rank, जिसके मार्क्स थे 529। एससी कैटेगरी 2,03,801 रैंक, जिसके 419 मार्क्स थे, और एसटी कैटेगरी में 3,10,783 यानी 352 मार्क्स वाले कैंडिडेट को seat मिली है बीएमएस के लिए। अब एक बार बात करते हैं हम bhms की। तो bhms में जो seat मिली है जनरल कैटेगरी को, रैंक है 1,54,203, मार्क्स है उसके 458। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 1,88,664 रैंक, जिसके 430 मार्क्स से ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में seat मिली है। ओबीसी कैटेगरी 1,63,485 रैंक, जिसके 450 मार्क्स हैं, ओबीसी कैटेगरी में seat मिली है। एससी कैटेगरी के कैंडिडेट 2,90,869 रैंक, जिसके 363 मार्क्स हैं, उसको seat मिली है। एसटी कैटेगरी में 4,19,587, जिसके मार्क्स से 300 bhms का कॉलेज मिला है। अब एक बार BHU BMS की बात कर लेते हैं। तो cutoff जो रही है 27,823 यानी 602 मार्क्स, पिछले साल से ये cutoff ज़्यादा रही है इसकी। EWS category 29,434 rank, 599 marks. OBC 31,297 rank, 597 marks. SC category 1,52,953 rank, 459 marks. ST category 2,05,227 rank, 418 marks पर BHU का बीएमएस कॉलेज मिला है। एनआईए जयपुर की बात करें बीएमएस के लिए 30,335 रैंक, जिसके 597 मार्क्स थे। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी 969 रैंक जिसके 591 मार्क्स थे। ओबीसी कैटेगरी 33,857 जिसके 592 थे और इसमें one lakh forty seven thousand nine hundred eighteen जिसके 463 मार्क्स थे और एसटी कैटेगरी one lakh eighty three thousand eight hundred ninety six जिसके 433 मार्क्स थे। इन सभी कैंडिडेट्स को बीएमएस जयपुर मिला है। तो ये कैटेगरी वाइज कट ऑफ है AYUSH की। second राउंड है अभी जैसे ही स्टार्ट होगा मैं उससे पहले आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता दूंगा कि कितनी कट ऑफ इसकी जा सकती है second राउंड के लिए। तो ये जानकारी थी AYUSH की कट ऑफ के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।